हेलो गाइस, Jharkhand में एक बार फिर से लॉकडाउन किया गया है और इस बार का जो नियम है बहुत ही कड़ा है। ऐसे में अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट में कहीं आते जाते हैं या फिर एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में आते जाते हैं या फिर बाहर से Jharkhand में आने जाने के लिए अगर आप टू व्हीलर या फिर फोर व्हीलर का इस्तेमाल करते हैं तो बाहर निकलने से पहले आपको e pass बनवा लेना अनिवार्य है, नहीं तो पकड़े जाने पर आपको भारी जुर्माना लग सकता है। ऐसे में अगर आप बाजार से सब्जी लाते हैं, दवाई या फिर राशन, उससे पहले आप अपना e pass बनवा लें। और ये e pass kaise banega इसी की जानकारी आपको इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Ok Infotech. तो चलिए बिना किसी तरीके शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप Mobile, लैपटॉप, पीसी जिसका भी इस्तेमाल करते हैं, सबसे पहले आपको अपना कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उस ब्राउज़र में आपको सर्च कर लेना है epassjharkhand dot N I C dot in. इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी इस पेज पर रिडायरेक्ट कर सकते हैं। अब आपके सामने यहाँ कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जहाँ सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप Mobile में इस्तेमाल करते हो तो थ्री डॉट्स का आपको एक मेनू नज़र में यहाँ पे आता है, तो यहाँ थ्री डॉट्स पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यूज़र रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अगर आप डेस्कटॉप पे इस्तेमाल करते हैं तो आपको यूज़र रजिस्ट्रेशन का यहाँ ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे वैलिड एक Mobile नंबर आपको यहाँ पे टाइप करना है। अब चलिए हम यहाँ पे अपना एक वैलिड Mobile नंबर यहाँ पे टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद यहाँ सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है, तो सबमिट वाले ऑप्शन पर हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे फिर से आपको कन्फर्म करना होगा वही Mobile नंबर जो आपने अभी टाइप किया। चलिए फिर यहाँ पर Mobile नंबर को टाइप कर देते हैं कंफर्मेशन के लिए, फिर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपसे एक पासवर्ड बनाने के लिए कहा जा रहा है। पासवर्ड का जो पॉलिसी है, जो टर्म्स एंड कंडीशन है, कुछ इस प्रकार से कम से कम जो पासवर्ड बनाएंगे उसमें कम से कम सिक्स कैरेक्टर का इस्तेमाल आपको करना होगा। उसके बाद आप जो भी यहाँ पे लेटर लिखेंगे उसमें एक अपर केस में होना ही चाहिए। उसके बाद आप स्मॉल में भी इसका इस्तेमाल करना होगा। उसके अलावा आपको कोई भी डिजिट का यानी कि कोई भी नंबर का भी आपको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा आपको कोई भी स्पेशल कैरेक्टर भी इस्तेमाल करना होगा। आपको एग्जाम्पल में यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इसी प्रकार से आपको एक पासवर्ड बना लेना है। उसके बाद आपको एक सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है, सबमिट वाला ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने जो पासवर्ड भी बनाया उसी पासवर्ड को आपको फिर से कंफर्म करना होगा। उसी के लिए आपको फिर से टाइप करें और सबमिट वाले ऑप्शन पे आप फिर से यहाँ पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट करने के बाद आप देखेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। सक्सेसफुली होने के बाद अब आपको क्या करना है, फिर से होम पेज पे आना है और सबसे नीचे आपको चले आना है। यहाँ पे आप देखेंगे आपका Mobile नंबर यहाँ पे डिस्प्ले करने लगता है। उसके बाद आपसे यहाँ पे पासवर्ड मांगा जा रहा है, जो पासवर्ड आपके पास में आपने जो बनाया उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक सिक्योरिटी कोड यानी कि कुछ नंबर आपको दिखे जा रहे हैं, उसी नंबर को आपको यहाँ पे टाइप कर लेना। लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप देखेंगे अभी फिलहाल आपका जो टोटल प्रोग्रेस है वो ट्वेंटी वन परसेंट ही हुआ है। अब आपको क्या करना है, पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पे देना है, कुछ डॉक्यूमेंट डिटेल भी आपको यहाँ पे देना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल यहाँ पे डाल देते हैं, उसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करना अब आप देखेंगे आपका यहाँ पे नाम पूछा जा रहा है तो आपका यहाँ पे अपना नाम टाइप कर दे। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे आपको जेंडर सिलेक्शन करना है, उसके अलावा आपको फादर का नेम आपको यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो आपका कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस भी आपको मांगा जा रहा है। सारा डिटेल आपको इस वाले फील्ड में फुलफिल करना है, जो भी आपका कंप्लीटेड एड्रेस है उस कंप्लीट एड्रेस को आपको फिल करना है। तो चलिए हम अपना सारा एड्रेस यहाँ पे फुलफिल करते हैं। सारा डेटा फुलफिल करने के बाद सबमिट सेव का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए सेव वाले ऑप्शन पर हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपका जो प्रोफाइल है सक्सेसफुली अपलोड हो जाता है। अब हम चले आते हैं डॉक्यूमेंट्स में, तो डॉक्यूमेंट्स पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपसे कोई भी एक आईडी प्रूफ मांगा जा रहा है, उसके लिए सारा लिस्ट दिया गया है। आपका voter ID card, Aadhaar card, passport, PAN card या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, किसी का एक डिटेल आप यहाँ पे दे सकते हैं। इस केस में अपना आधार कार्ड यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद हम इसका जो आधार कार्ड का नंबर है उस आधार कार्ड का नंबर हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद यहाँ सेव का ऑप्शन मिल जाता है, तो सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद देखेंगे हमारा रिकॉर्ड अब सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका। अब हमारा यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सारा कंप्लीट हो चुका। अब हम
करना है। अब आपको पास अप्लाई करने के लिए आपको लेफ्ट साइड में जाना है, वहाँ पे एक आपको एक ऑप्शन मिल जाता है e pass का, और वहाँ पे क्लिक करने से आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई फॉर e pass का। तो अप्लाई फॉर e pass पे हम जब क्लिक करते हैं तो अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का स्क्रीन आ जाता है, जहाँ पे आप देखेंगे कि सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है आपका जो e pass जो यहाँ से अप्रूव होगा उसको आपको सिलेक्ट करना होगा, यानी कि आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उसको सिलेक्ट करना। उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करें तो लिस्ट आ जाएगा, वहाँ से आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ से पूछा जा रहा है कि आपका जो पास है वो किस टाइप का होना चाहिए, उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारे डिटेल आपके सामने यहाँ पे आ जाता है। जैसे आप Jharkhand से बाहर जाना चाहते हैं या फिर Jharkhand में आना चाहते हैं या फिर अपने डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में मूवमेंट करना चाहते हैं या फिर अपने डिस्ट्रिक्ट में मूवमेंट करना चाहते हैं, यहाँ से प्रॉपर तरीके से आपको ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। एक उसके बाद सेव का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेना। अब आपको कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देना है, जैसे आपका करंट एड्रेस, आप किस state में विजिट करना चाहते हैं, उस state का डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, उसके बाद आपका विजिट का जो एड्रेस है वो एड्रेस को कंप्लीट यहाँ पे देना होगा। उसके बाद e pass का कैटेगरी क्या होगा उसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करें तो एक लंबी सी लिस्ट आ जाएगी, जहाँ से आपको प्रॉपर तरीके से कोई भी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जिस पे आपको ज़रूरत हो। सिलेक्ट करने के बाद आपसे पूछा जाए टाइप ऑफ जर्नी क्या है, यानी कि आप वन वे जाना चाहते हैं या फिर विजिट के साथ रिटर्न भी आना चाहते हैं, तो प्रॉपर तरीके से ऑप्शन को यहाँ सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपका यहाँ शेड्यूल पूछा जा रहा है आप किस डेट को विजिट करना चाहते हैं और किस डेट को अपने state में आना चाहते हैं, फिर किस डेट तक अपना पास बनाना चाहते हैं वो भी सिलेक्ट कर लेना है। ठीक उसी प्रकार से टाइम भी आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका जो व्हीकल है वो टू व्हीलर है या फिर फोर व्हीलर, आपको वो भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कितने परसेंट विजिट करेंगे उसका डिटेल आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद व्हीकल का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको भी आपको यहाँ पे टाइप करना हो। तो एक बार सारा फील्ड को आपको फुलफिल कर लेना है। उसके बाद हम जब नीचे आएंगे तो डिक्लेरेशन बॉक्स मिल जाता है, वहाँ पे आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है जिसको आपको मानना होगा। उसके लिए सभी चीज़ को आपको यहाँ पर टिक लगाना और टिक लगाने के बाद एक बार फिर से जितना अपने फील्ड भरा है सबको एक बार अच्छी तरह से देख लें। अगर सब कुछ सही रहेगा तभी जाकर के आप आगे बढ़ेंगे। उसके लिए सबसे पहले आप देख चेक कर लें। चेक करने के बाद आपको एग्री एंड प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपका जो e pass है जनरेशन हो जाता है, सक्सेसफुली हो जाता है। अब यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। अब आपको उसका देखना चाहते हैं तो फिर से आपको जाना है e pass पे, वहाँ पे आपको व्यू e pass का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो राइट साइड में आप देखेंगे व्यू का एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे सारा डिटेल आपका यहाँ पे आ जाता है। अगर आप इसे संतुष्ट हैं तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लोज कर देना है और अब आपको e pass को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के फिर से आपको e pass में जाना है, वहाँ पे आपको डाउनलोड e pass का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर से राइट साइड में व्यू का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप इसको पर क्लिक करने के बाद आपका सारा डिटेल यहाँ पे आ जाता है। अब इसको क्या करना है, आपने साथ में जो भी आप जो डॉक्यूमेंट आपने बनाया e pass और साथ में जो भी आपने पहचान पत्र दिया है उसको अपने साथ में रख लेना है। अब इसे प्रिंट आउट निकालने के लिए सबसे नीचे पे क्लिक करें तो इसे प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं और पीडीएफ में भी सेव भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको साथ क्या, क्या कर सकते हैं, आपको जहाँ भी जाएँ इसको अपने साथ में रखना होगा। तो इस प्रकार घर बैठे आसानी से आप अपना e pass बना सकते हैं। और जानकारी कैसे ले कमेंट्स कर बताइए। अगर कोई परेशानी होता तभी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पर ज़्यादा पसंद है तो वीडियो को लाइक भी करने के साथ साथ आप वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।